दिवाली स्टार्ट हो गई है तो अभी सब कोई घर का सफाई या सजाने में लग गए। देखिए इस तरह का पेपर आता है, कलर पेपर, बहुत कोई लेता है, मैं भी लेती हूँ। तो देखिए अलग अलग कलर का और अच्छे अच्छे डिजाइन आते हैं, दिखने में बहुत सुंदर दिखता है लेकिन बहुत जल्दी ख़राब होता है। तो चलिए बताते हैं किस तरह से यूज करें कि जल्दी ख़राब ना हो। तो देखिए पहले आप जहाँ भी बिछाना हो वहाँ पे आप बिछा लीजिए। इसके बाद इस तरह का ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक आता है उसे बिछाइए। देखिए उसको ऊपर में बिछाइए, देखिए फिर भी बहुत सुंदर दिखता है। इस तरह से बिछाने से सफाई करने में बहुत आसानी होता है। जब भी गंदा हुआ आप भीगा कपड़ा से इस तरह से पोंछ सकते हैं। देखिए बहुत आसान है लेकिन पेपर ख़राब नहीं होता। अगर आपके पास इस तरह का प्लास्टिक नहीं है तो आप इस तरह का यूज कर सकते हैं। जब भी नया कपड़ा लेके आते हैं देखिए इस तरह का प्लास्टिक मिलता है तो उसे काट के आप लगा सकते हैं, बिछा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा और मोटा रहता है। तो चलिए अब देख लेते हैं दूसरा टिप्स। तो दिवाली में हम लोग को हर चीज़ साफ़ करना पड़ता है। देखिए इस तरह का बहुत सारे डब्बे होते हैं, एक दो नहीं बहुत सारे डब्बे किचन का होते हैं। तो यही साफ़ करने के लिए सस्ता में, तो चलिए किस तरह से हम लोग साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए एक कटोरा और चम्मच लिए हैं, इसमें डालेंगे। ये है बेकिंग सोडा नहीं, ये है डिटर्जेंट सोडा, जो कपड़ा सोडा बोलते हैं, जो दादी नानियाँ पहले बहुत से यूज करते थे कपड़ा धोने में, तो उसी का ही यूज करेंगे। ये भी उसी तरह से बेकिंग सोडा की तरह ही काम करेगा। देखिए दो चम्मच डाल रहे हैं, दो चम्मच डालेंगे। इसके बाद इसमें विनेगर डालेंगे। देखिए ये बहुत सस्ता आता है बेकिंग सोडा के मुकाबले। ये है देखिए ये सौ ग्राम का है, ये है थर्टी रुपीज़ का। और ये कपड़ा सोडा मिलता है पाँच सौ ग्राम का थर्टी रुपीज़। तो देखिए कपड़ा का सोडा कितना सस्ता आता है। और घर में एक दो डब्बे नहीं, बहुत सारे डब्बे या फिर जैसे हुआ फ्रिज, अलमारी, ये सब भी हम लोग विनेगर के साथ साफ़ करते हैं तो उसमें भी ये यूज कर सकते हैं। तो चलिए विनेगर डाल लेते हैं। विनेगर डालेंगे। देखिए जिस तरह से बेकिंग सोडा रिएक्ट रिएक्ट करता है उसी तरह से देखिए जब डालेंगे तो रिएक्ट करेगा। देखिए मिला लेते हैं। आप चाहे तो इसमें विम बार भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके बिना भी बहुत अच्छा से साफ़ हो जाता है। देखिए बस हम सूती कपड़ा लेंगे और इसमें रब करेंगे हल्का हल्का, और बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है। देखिए इस तरह से रब करेंगे रब करने के बाद थोड़ा देर भीगे कपड़ा से पोंछ देंगे। अगर आप चाहे तो इसको पानी में भी धो सकते हैं, या फिर आप एक साथ बड़ा बाल्टी में पानी भर के उसमें कपड़ा सोडा डाल के फिर डिटर्जेंट डाल के या विम लिक्विड डाल के आप छोड़ दीजिए दो से तीन मिनट के लिए। इसके बाद पानी से धो दीजिए, बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है। तो देखिए सब डब्बे इसी तरह से साफ़ कर सकते हैं। इसके बाद आप स्टील का स्टैंड हुआ, कप स्टैंड हुआ या चम्मच स्टैंड हुआ, वो भी साफ़ कर सकते हैं। देखिए कैसे चमक गया है। आप चाहे तो अभी इसको पानी से भी धो सकते हैं, फिर सुखा लीजिए। तो चलिए हम बस इसी तरह से साफ़ करें, साफ़ कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी इसी तरह का टिप्स एंड ट्रिक लेके आएंगे अच्छे अच्छे। देखिए तो देखिए इस तरह का देखिए स्टैंड भी आप इस तरह से आप स्टील का थोड़ा सा रगड़ के रख दीजिए थोड़ा देर के लिए, दो तीन मिनट के लिए। इसके बाद धो दीजिए पानी से, पूरा चमक जाएगा। तो बहुत सस्ता में साफ़ कर सकते हैं पूरा घर का सारा सामान। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए, लास्ट में बहुत अच्छा टिप्स बताने वाले हैं, क्योंकि अभी हर घर में पेंट चल रहा है या कोई पेंट करवा रहा है, तो उस इसी के बारे में बताएंगे। तो देखिए ये कैसा चमक गया है अच्छे से, और इसे भी पोंछ देते हैं। देखिए अच्छे से साफ हो गया है। I hope आपको ये ट्रिक अच्छा लगा हो तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए तीसरा टिप्स देख लेते हैं। देखिए जब भी हम लोग कपड़ा या कुछ खरीदते हैं तो इस तरह का बैग मिलता है, तो बहुत अलग-अलग डिज़ाइन में बहुत सुंदर सुंदर। तो देखिए इसको फेंकिए मत, इस तरह से काट के आप दोनों साइड से देखिए इस तरह से काट लेंगे। इसके बाद आपका रेक हुआ या सेल्फ हुआ या स्टडी टेबल का डोयर हुआ, उसमें आप बिछा सकते हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है इसका कलर, और बहुत अलग-अलग कलर का आता है और अलग-अलग डिजाइन का, बहुत सुंदर सुंदर। देखिए दोनों साइड से इस तरह से काट लेंगे तो इस तरह से लंबा बिछा सकते हैं रेक में या सेल्फ में। और साफ करने में भी बहुत आसानी होता है। जब भी साफ करना हो उसको हम लोग भीगा कपड़ा से पोंछ सकते हैं और साफ कर सकते हैं।
तो ये नमक लिए हैं और ये सूती कपड़ा देखिए, अभी हर घर में पेंट का काम चल रहा है। आप जितना भी नीचे पेपर बिछा ले या फिर बोरी बिछा ले, पेंट इधर उधर चिटकता ही है और ज़्यादा देर होने से वो छूटता नहीं है, सिर्फ पोंछा करने से को रगड़ना पड़ता है। तो चल चलिए देख लेते हैं किस तरह से हम लोग नमक से को साफ़ करेंगे। आप लोग जानते हैं नमक नेचुरल स्क्रब होता है। तो देखिए इस तरह से भीगा कपड़ा लेंगे और नमक लेंगे, थोड़ा सा इस तरह से रब कर देंगे। देखिए कितना आसानी से छूट जाता है, मेहनत भी नहीं करना पड़ता। ये दो दिन का मेरा सूखा पेंट है, आप लोग को दिखाने के लिए छोड़े हैं। देखिए कितना जल्दी से साफ़ हो गया है। आप चाहे तो सस्ता सा नमक ले लीजिए, मोटा वाला, कम दाम वाला, उससे साफ़ कर कर सकते हैं अगर आपका घर बड़ा है तो।